मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही प्यारी रेसिपी जो बहुत ही झटपट और आसानी से आप बना सकते हैं और बच्चों के लिए भी लंच में बना के रख सकते हैं। तो आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी और झटपट वाली ये रेसिपी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ आप सभी लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम पनीर को छोटे छोटे क्यूब्स में काट कर इसे हम फ्राइड करेंगे। मैंने सभी पनीर को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है, क्योंकि हम यहाँ पे मटर पनीर फ्राइड राइस बना रहे हैं तो इसलिए हमें छोटे छोटे पीसेस में ही हमें पनीर को काटना है। अब सभी हम लो फ्लेम पे पनीर को फ्राइड करेंगे और सभी को हल्के हाथों से हम अलट पलट करके इसे फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं पनीर भी हमारा गोल्डन कलर में आ चुका है। सभी को हम अलट पलट करके सेकेंगे। पनीर को हम ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, न वरना पनीर हमारा टाइट हो जाएगा, जो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो जिस तरह का हमें पनीर चाहिए, हमारा पनीर आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम फ्राइड हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। सभी पनीर को हम ये प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोस्तों ये रेसिपी बहुत ही झटपट बनती है। अब यहाँ पे चार पांच तेज़ पत्ता डालेंगे, हाफ टेबल स्पून जीरा डालेंगे, दो हरी कटी हुई मिर्च डालेंगे। यहाँ पे खड़े मसाले डाल रही हूँ, जिसमें लौंग, काली मिर्च और इलायची है छोटी वाली। थोड़ा सा कुटा हुआ हम अदरक डालेंगे। छः सात कलियाँ कटी हुई लहसुन की डालेंगे। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और सभी को हम अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे एक छोटी कटी हुई शिमला मिर्च लेंगे, जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेज में काट लिया है। हमें सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है। एक छोटी कटोरी कटी हुई बीन्स लेंगे। एक छोटी कटोरी कटी हुई गाजर लेंगे। आप अपने यहाँ मनपसंद की सब्जियाँ भी ले सकते हैं। और सभी को हम लो फ्लेम पे सब्जियों को पकाएँगे। हमें सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है। टेस्ट अनुसार नमक डालेंगे। हाफ टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये फ्राइड राइस में काली मिर्च का पाउडर बहुत ही अच्छा लगता है। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब फ्राइड किया हुआ पनीर डालेंगे।
इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे। यहाँ पर हमने ज़्यादा मसालों का प्रयोग नहीं किया है। अब यहाँ पे एक बड़ा बाउल हम उबले हुए राइस लेंगे, यानी कि चावल। अगर आपके चावल बच भी जाते हैं तो आप उसे भी इसी तरह से सभी सब्जियों को इकट्ठा करके आप मटर पनीर पुलाव की तरह इसे बना सकते हैं, जो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनते हैं और बहुत ही झटपट बन जाते हैं, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। सभी को हम हल्के हाथों से अलट पलट करके इसे मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं हमारे मटर पनीर पुलाव में कितने अच्छे लग रहे हैं। अब हम ऊपर से उबली हुई मटर डालेंगे। अब आप सोच रहे होंगे मटर को पहले क्यों नहीं डाला, क्योंकि दोस्तों ये पहले से ही मैंने उबाल के रख ली थी। अगर हम सब्जियों के साथ डालते तो सब्जियों को हमें ज़्यादा पकाना पड़ता, उसके साथ मटर भी ज़्यादा पक जाती, जो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैंने मटर को बाद में डाला है। आप देख सकते हैं हमारे ये मटर पनीर फ्राइड राइस कितने बढ़िया मस्त बनकर एकदम खिले खिले बने हैं। आप देख सकते हैं आसानी से। हमारे ये फ्राइड राइस बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसके ऊपर हरा कटा हुआ धनिया डालेंगे और इसकी प्लेटिंग करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कितने मस्त लग रहे हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे, और ज़्यादा समय भी नहीं लगा है। सभी को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोस्तों आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारी ये आज की रेसिपी कैसी लगी और किस किस ने इसे ट्राई किया है। तो प्लीज़ लाइक और कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करा करें। दोस्तों इसके पीछे हमें बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है और जिससे हम सोचते हैं कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाएं, तो आप प्लीज़ आप हमें मोटिवेशन देते रहिए। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको।